रघुपति राघव राजा राम पतित पावन सीताराम।
यदि हम ईश्वर की व्याख्याएं अपनी मर्जी के मुताबिक करें तो उसकी उतनी ही व्याख्याएं होंगी जितने की इस दुनिया में स्त्री और पुरुष हैं। लेकिन इन सब की व्याख्या जुदा जुदा होगी। मूल में भी एक किस्म का अभ्रांत सादृश्य होगा, क्योंकि मूल तो सबका एक ही है। ईश्वर तो एक अनिर्वचनीय तत्व है जिसका हम सब अनुभव तो करते हैं, लेकिन जिसे हम जानते नहीं। मेरा ईश्वर वह तो सत्य और प्रेम है, नीति और सदाचार ही मेरा ईश्वर है, निर्भयता ईश्वर है। ईश्वर जीवन और प्रकाश का मूल है, फिर भी वह इन सब से भी परे है। ईश्वर अंतर आत्मा ही है। वह तो नास्तिकों की नास्तिकता भी है, क्योंकि वह अपने असीमित प्रेम से उन्हें भी जिंदा रहने देता है। ईश्वर हृदय को देखने वाला है, वह बुद्धि और वाणी से परे है। हम स्वयं अपने आप को जितना जानते हैं, उससे अधिक वह हमारे दिलों को जानता है। जैसा हम कहते हैं वैसा ही वह हमें नहीं मानता, क्योंकि वह जानता है कि जो हम अक्सर जवान से कहते हैं, अक्सर वही हमारा भाव नहीं होता। और कुछ लोग ऐसा जानबूझकर करते हैं तो कुछ लोग अनजाने में। ईश्वर उन लोगों के लिए एक व्यक्ति ही है जो उसे व्यक्ति के रूप में हाजिर देखना चाहते हैं, जो उसका स्पर्श करना चाहते हैं। उनके लिए वह साकार है, वह पवित्र से पवित्र तत्व है। जिन्हें उसमें श्रद्धा है उन्हीं के लिए उसका अस्तित्व है। विभिन्न लोगों के लिए उसके विभिन्न रूप हैं। वह हम में व्याप्त है और फिर भी हमसे परे है।
राघव राजा राम पतित पावन सीताराम।